वीडियो डिस्क्लेमर इस वीडियो इस ओनली फॉर एंटर्टेन्मेंट परपर्स तो प्लीज डॉन्ट टेक सेरियसली लो गैज मेरा नाम है मानव और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल आर्सी मैसप में गैज आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं एक कमाल के म मैसप रियक्शन को अगर आपको ये मैसप रियक्शन की वीडियो पसंद आएगी तो सेर जरूर कर दिजेगा और कि 2 चैनल के को सब्सक्राइब जहर कर लीजीए ऑ तो गाईस आगे की बाद कानी कीштzlich रहे इस कम्माल की वीडियो की शुरूआत करते हैं, पाकिस्ताने एक डिसीजिन लिया क्यों interfere डिर नबकल फॉड रृप यहां किया जाएं किया जाएं किया था से खुडे किया जा करें क्या हम देश की तेख की डवल्оп मेंों जा हम देष के लोगों का पेंट बरें चलिये आगंदा Hier imp ali potential —ag policeman kicked this one party the drug प्रश्वार पाकिस्तान ने तालिबान जैसे आतंग जिएश्ट को डिवेलप किया है तालिबान एक अख्टाइश्टी ओगनाइश्ट को चुडाने की मांग कर रहे थे उस समय पर इस हाईजक किया हूए जहाज को तालिबान ने एर इंडिय की एक फ्लाइट को हैज्च किय कि बाहर फोगिश कांदाहर में अडिए ती यह पकिस्तान की मदद कि ती यह एक अमौनी जैक है कि टौपके किसा पाकिस्तान न गयाँ कि एस इस इस डिउलिपलेगा से लिव जोप्रकीन है और दो अधार में लेकरमिशन दी थी. यानी पाहिसतान की मदद की थी थी. याद में पाहिसतान की इनलाईगा थी. ISI distributed money weapons and volunteer fighters to it's favorite Pakistani based groups which then sent these across the border into Afghanistan. अमेरिका के sources भी कहते होए आरहे है कि पिछले कई सालों से टालिबान को Pakistan करता हूँ आरहे है. लेकिन टालि dement पाकस्तान की राहूल गंधी और कॉंग्रेस पाटी जैसी रिलेस्टे रिलेशेंशिम्यृ ने राहूल गंधी को घिलाहे पिला के इतना बडा कि यह तना बडाAR किया और अब रहूल गंधी कॉंग्रेस को ही डूबारहा है और तालिबान भी लगता है पाकिस्तान के साथ लही करने वाला है आजकल तालिबान और पाकिस्तान के बीच में काफी क्लाश हो रहे हैं तालिबान और पाकिस्तान के बीच में रिलेशिट्शिप खराब होने का एक बड़ा रीजन ये है तीस्ता ग्र्णिष आए नियंक कहो चाई टालिबान्यद बिच परापिष्टानों कुष्ट करिक मेंगा है अची का शक्राम चाहिए इसलिए वो अफगानिस्तान का बोड़ किसे तुरिंट लाइन भी कहा जाता है इसको रेकिनाई़ नहीं करते आपल, आपकिस्तान एंग पाफित बेद इंगा इंगा ही दोरा थांगा एक पाहिज एगान चाहिए पाफित वन्हें शाहिए पुर्ण भात परे विचर आड़ीद इंग गार्व पाफित इंगा पैस्तान रहिए They were protesting the Pakistani army's excesses on the pretext of fighting terror in the name of a war against the Taliban. We are here because we want our rights. We have no demands. We do not fight to get power but rather to get justice for the cruel things they have done to us. Taliban defense minister has directly accused Pakistan of allowing the United States to use its air space for drone attacks against Afghanistan. In fact, drone strikes in Pakistan is so bad that when Pakistan's foreign minister Afghanistan reached, the Taliban defense minister is not going to meet the Taliban. ISI chief himself went to Afghanistan for the Taliban, but the Taliban has also ignored them. I am not. I am not. But Pakistan cannot be without the Taliban. This is the top Islamic clerics. They are also the Taliban-Pakistan, who the Afghanis Taliban support. They are supporting the Taliban that they have to make a Taliban state. Afghanis Taliban fighters also join the Taliban. जोइन कर रहे हैं इन फैक्ट तालिबान और फाकिस्तान के बीच के रिलेशन्स इतने डगमगा गये हैं कि जब पाकिस्तान पी-म शाहबाज शरीफ यूएन पहुंचे थे तालिबान को पाकिस्तान में हो रहे आतंकवादी अटेक्स के लिए ब्लेम करने के लिए तो अजय को तहरीक तालिबान पाकिस्तान या फिर TTP भी बोला जाता है टीटीप और तालिबान के बीच की मुना भाई और सर्कित वाला रिलेशन्शन्शिप लें ने तो तालिपन को चैप्चर कर लिया है तो तो थिटीप भी इस्लामाबाद को चैप्चर करना चाहता है ता TTP के पाकिस्तान में अटैक्स भी काफी बढ़ गए है पाकिस्तान ने तालिबान को बार बार कहा है कि आप अफगानिस्तान में बैठी हुई जो TTP की लीडर्शिप है उस पर एक्शन ले लेकिन तालिबान कुछ करनी रहा तालिबान भी पाकिस्तान को वैशे ही अगनोर कर रहा है जैसे भारत के वोटर राहूल गानधी को इगनोर करते हैं मताईए क्या दिन आ गए है एक समय होता था जब भारत पाकिस्तान को पाकिस्तान में बेटे हुए आटान हमादी उपर action लेने के लिए भरता था पाकिस्तान की सिरफ बात ही नहीं मान रहा बलकि document कमिव नग क्योंकि अगर क्वजा लिया जो कर्दा है वह अबस पहाभ हो सकता है कि तालिबान ौर इंडिया की हाईजक फ्लाइट को अपने देश में लैंड होने को अलाव किया था जिसने पाकिस्तानी आत्वादियों को छुड़वाने में हल्प की थी वो आज कुछ और ही चीजे बोल रहे हैं भारत के बारे में भारत के हवाले से अब क्या मौकफ है भारत के हवाले से इंडिया कन ओपन अप इस पॉलिसी फीस और प्रिविस गवर्मेंट अजिए प्रिविस गवर्मेंट प्र दोर्स अफ एमिरेट आ वाइट ओपन यह उनोरिवर्स कैसे हो गया भाया हो सकता है कि इंडिया कुछ स्ट्रटीजिक मूव कर रहा है अफगानिस्तान ले आप जानते ही है कि इंडिया पिछले कुछ सालों से अफगानिस्तान को ग्रेंज प्रोवाइड कर रहा है एजुकेशनल ट्रेनिंग दे रहा है इंफ्रस्ट्रक्श्रल डिवेलपमेंट कर रहा है इंडिया ने कुछ सालों पहले अफगानिस्तान को एक brand new parliament building भी बना कर दी थी इस बात को अफगानिस्तान के लोगों ने भी एक knowledge किया है जहां तक कि Taliban ने भी एक knowledge किया है Taliban ने भी recognize कि इंडिया उनको high quality wheat भेज रहा है जबकि Pakistan जो wheat भेज रहा है उसको तो खाया भी नहीं जा सकता हाल ही में इंडिया ने जो budget announce किया था उसमें अफगानिस्तान के लिए 200 करोड का assistance package भी announce किया है जिसको Taliban ने काफी positively acknowledge किया according to US, Pakistan में attack कर रहे तालिबान के fighters को भी इंडिया शायद training दे रहा है in fact Taliban इंडिया से आजकल इतना खुश है कि इंडिया के साथ trade deals भी develop करना चाहता है और क्या आपको पता है कि इंडिया तालिबान के leaders को Indian Institute of Management में diplomatic training भी दे रहा है हो सकता है कि इंडिया ने पाकिस्तान और तालिबान के बीच में खराब हो रही relationship में एक opportunity realize की है और हो सकता है इंडिया ने realize कि जो टोटके पाकिस्तान हम पर इस्तेमाल करता हुआ आया है वो हम इन पर क्यों नहीं कर सकते यहां तक कि सिर्फ तालिबान को ही नहीं बलकि इंडिया ने पाकिस्तान में चल रही freedom movements के बारे में भी आवाज उठाई है बलूचिस्तान के लोगों ने गिलगित के लोगों पाक अक्वाइड के लोगों ने पाक नागरिकों ने जिस प्रकार से मुझे वहाथ बहुत था किया है दूर दूर बैठे विये लोग जिस ध हत्ति को वने ने देखा लगो जिए भारत को सपोर्ट दे रहे है सिंध के freedom movements में भी मोदी जी के पोस्टर देखे जा रहे हैं, बताइए और भारत के बलोचिस्तान और सिंध के बारे में आवाज उठाने के बाद बलोचिस्तान में security forces के उपर भी attacks काफी बढ़ गए हैं और सिंध और बलोचिस्तान में ही नहीं बलकि P.O.K. में भी आजकल freedom movements उभर कर आ रही है और पर जोर दो अपील करते हैं अंदुस्तानी government से के ख़दारा ख़दारा मुर्मूदी आओ और इस जल्म से यान जात दलाओ लोगों को और देखिए इससे इंडिया को clearly benefit हो रहा है बलोचिस्तान, Liberation Army और तालिबान जैसे जो आटफिट्स है वो कश्मीरी आटपादियों को निप्टा रहे हैं तालिबान का दुष्मन आइसिस है और तालिबान कश्मीरी आइसिस लीडर्स को भी मार रहे हैं कई पाकिस्तानी आटपादी जिन्होंने इंडिया में आटपादी आटपादी अटक्स किये हैं उनको भी अन्नोन गन्मेन पाकिस्तान में निप्टा रहे हैं पकिस्तानी मिलिटरी इस्टाबॉश्मेंट्स, पुली स्टेशन और ओफिसर्स के ओपर भी बलोच तालिबान और अलग-अलग तरह के लोग अटाक्स कर रहे हैं Pakistan and gunmen have attacked the police headquarters in the southern city of Karachi TTP ने तो पकिस्तान के नाग में इदम किया हूआ in november pakistani taliban it is thehrike taliban pakistan they withdrew from the ceasefire in the past three months alone ttp is believed to have carried out 140 attacks in pakistan it tells you 282 security men have been killed in 2022 40 in december alone they want to take over pakistan यहां तक की पाकिस्तान में उन्होंने परलल गवर्मेंट भी अनौंस कर दी हो उस वज़स से आज हालात यह हो गए है के एक समय पर भारत आटिकवाद के बारे में पाकिस्तान के बारे में कम्प्लेंड कर रहा है और देखिए हमें 100% तो अबिस्टी पता नहीं है कि इंडिया तालिबान को ओफिशल सपोर्ट दे रहा है या बलोचिस्तान या सिंद को ओफिशल सपोर्ट दे रहा है लेकिन कुछ लोग शाहत बोलेंगे कि क्या इस तरह के मुव्मेंट्स को या आत्पादी ओगनाजेशन को इंडिया को सपोर्ट देना चाहिए या रिलेशनशिप डिवलप करनी चाहिए उनके लिए मैं एक चीज बोलूँगा कि देखिये भाईया पिछले इतने दशकों से पाकिस्तान साम दाम दंड भेत का इस्तिमाल करके भारत के लोगों को मार रहा है और भारत में आत्पादी अटाइक्स कर रहा है पाकिस्तान एक आखवादी स्टेट है जब भी पाकिस्तान स्टेबल होता है तो इंडिया को आतक इस्तिमाल करके टार्गेट करता है तो इंडिया के पूरा अधिकार होना चाहिए कि वो भी साम दाम दंड भेत का इस्तिमाल करके पाकिस्तान को टार्गेट करें और अगर पाकिस्तान डी-स्टेबलाइज होकर रहेगा तो उससे इंडिया को अड्वांटेज है कि उनके उपर आपक्वादी अटैक्स नहीं होंगे, वो अपने आपको डिवेलप करने पर फोकस कर सकते हैं, हमें आचार्य चानक्य की फिलोजोफी याद रखनी चाहिए, एक बार में एक पौधे का काटा लगा, तो उस पौधे को सिरफ काट देने के बजाए, उन्होंने उस पौधे के उपर मीठा दूट डाल दिया, उससे हुआ क्या कि इतने सारी चीटिया उस पौधे पर चड़गी कि उस पौधे को जड़ से खतम कर दिया, और अगर पाकिस्तान भ जब उससर को तालिबान ने खतम किया था, तब सीधे कश्मीर को टारगेट किया था, तो अगर तालिबान और पाकिस्तान को इंडिया एक दूसरे के साथ बिजी रखेगा यह भी इंडिया के लिए चीज़ है, यह एक और स्ट्रेटिजिक गोल यह है कि तालिबान इंडिय लेकिन उनके पास बहुत सारे मिनरल रिसोर्से अफगानिस्तान के पास बहुत सारा लिथियम भी है जो बेसिकली इलेक्रोनिक विह के लिए तेल के बराबर माना जाता है, चाइना ने ओर टालिबान के चाहिए कि जितने पैसा उन्हें लगाया है, जितने रिलेशन्शिप उन्होंने डिवेलब की हैं तालिबान के साथ और अफगानिस्तान के लोगों के साथ, वो सब गड़े में ना चला जाए और चाइना अफगानिस्तान में आके इंडिया को उवर्टेक ना कर ले, और देखिए अगर इंडिया डिवेलब करना चाहता है एक रिलेशन्शिप तालिबान के साथ पाकिस्तान को टार्गेट करने के लिए, तो ये भी एक स्मार्ट तरीके से करना चाहिए, क्योंकि देखिए अट दी अन्ड दे डे, तालिबान भी एक इस्लामिक आख़वादी आउटफिट है, तालिबान के लिए भारत के लोग हमेशा काफिर ही रहें भारत के पासे कहाँ पर उपरचुनिटी है, अफगानिस्तान के लोगों का, तालिबान के लोगों का, इंडिया की तरफ एक फेवरेबल रिलेशन्शिप है, क्योंकि इंडिया ने हवेशा अफगानिस्तान की मदद ही की है, डिवेलपमेंट ही की है इंडिया इस आर बेस्ट प्रेंड यह रिसेंडी का है अफगानिस्तान के लोगों ने एक यूरोपियन कंपनी ने बड़े स्केल पर सर्वे किया अफगानिस्तान बें से पूछा कि किस कंट्री को आप मानते हो बेस्ट प्रेंड और सबसे ज्यादा परसेंटेज के हसाब से है और वह पाकिस्तान से नफरत करते हैं कि पाकिस्तान में आ 그래도 डिवलप किया है और वह पाकिस्तान के नॉर्थ वेस्ट कुट्रोएंड को पाकिस्तानThe हिसों का इफ्गानिस्तान का हिस्सा मानते तो अगर भारत इस दुश्मनी का फाइदा उठाकर अपने स्टीजिक हां तक हो गया था कि लोगों ने इतना फोकस नहीं कि यूएस भी बार बार बूल रहा था कि देखो भाई आ, पाकिस्तान नहीं सारी पारडम शुरू की है, अफ़गानिस्तान में, उस वक्त जब यूएस कंट्रोल करता था अफगानिस्तान को, उसके बाद अब देखिये कितना सब कुछ इल्टा हो गया कि पाकिस्तान ने create किया है तालिबान को वहां पे control करने के لिए तालिबान के पास जब control आया वो पाकिस्तान में आ रहे हैं अपने operations कर रहे हैं क्योंकि वो ये बोल रहे हैं कि देखो भाया तुमने हमारे लिए against बहुत का रखिय है प्रिए थोड़ी सी लेंथी थी तो आप लोगो जाता मतलव होगा अपने फॉट्ट को नीचे वीडियो के कमेंट में जरूर बताएगा वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा चैनल पेना हैं तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लीजिएगा तो थांक मिलते हैं नेक्ट टीट टो टेंगे